Hi guys, welcome back to my channel. आपका मेरे चैनल Nandni Singh में बहुत बहुत स्वागत है। आपका मेरे इस चैनल में स्वागत के साथ साथ आज मैं आपके साथ बात करूंगी बहुत ही बहुत ही आजकल चल रहे कुछ बातों के बारे में ही मैं बात करूंगी और आप लोग मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। एंड तक देखने के बाद कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना, ये सब तो आपको पता ही है, आपको करना ही है। तो शुरू करते हैं वीडियो को। जैसे कि आपने थंबनेल से देख लिया होगा कि बात होने किस बारे में है, किस बारे में बात होने वाली है, ये आपने थंबनेल से देख लिया है, कैप्शन से पढ़ लिया है, लेकिन क्या आप सही हैं गलत हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। आप बिल्कुल सही हैं, मैं इसी बारे में बात करने वाली हूँ। L G B T community, lesbian, bisexual, gay, कितनी सारी वैरायटीज़ है ना हम लोगों में भी, लेकिन हमें ही नहीं पता चलता कि हमारे साथ वाला इंसान आखिर है किस कम्युनिटी का। हम ध्यान देते हैं हिंदू है, मुस्लिम है, एक ईसाई है, क्रिश्चियन है, क्या है, लेकिन जो एक्चुअल कम्युनिटीज़ हैं उसमें हम फोकस नहीं करते। एक्चुअल कम्युनिटीज़ तो ये हुई ना, L G B T, gay, bisexual, transgender, कितना सब कुछ है यार, इन सबको हम सोचते नहीं हैं। अब देखो, आपने सपोज़ किसी से प्यार किया, आपको नहीं पता था, या आपकी शादी हो गई, आपको शादी के बाद पता चलेगा कि आपका जो पार्टनर है जिनके साथ आपने सात फेरे लिए और वो निकला ट्रांसजेंडर, या वो निकला गे, या वो निकला लेस्बियन कम्युनिटी का, तो आप क्या करोगे? आपकी वाइफ है, उनको इन, वो है तो लड़की, पर उनको इंटरेस्ट आता है अलग पार्टनर में, फीमेल्स में इंटरेस्ट आता है। तो ये कितना कॉमन है, कितना कॉमन नहीं है, ये सब तो आपको आजकल पता ही है। कितने यूट्यूबर्स हैं जो अपने आप को बहुत ज़्यादा शाइन करवा रहे हैं, बहुत ज़्यादा फेम ले रहे हैं इस चीज़ को यूज़ करके। अब यूज़ करके, क्योंकि वो पहले से ही गे थे, लेकिन उनको पता चला हम यूट्यूब में आएंगे तो हमको बहुत व्यूज़ मिलेंगे, तो कई लोग इसको अपने लिए अच्छे तरीके से यूज़ कर रहे हैं, कई लोग इसको फॉर फेम यूज़ कर रहे हैं। लेकिन इस ये चीज़ क्यों होती है, कैसे होती है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। सबसे पहले एक बहुत कॉमन क्वेश्चन आता है कि लेस्बियन होती हैं ये करती कैसे होंगी और ये करते कैसे होंगे, गे होते हैं वो करते कैसे होंगे। इस चीज़ के ऊपर मैं आज डिस्कशन करूंगी। जो लेस्बियंस होती हैं, लेस्बियन के पास तो कोई ऑर्गन नहीं, ना ही कोई ऐसा पेनिट्रेटिंग ऑर्गन है जो कभी डाला जाए निकाला जाए, what ever it is, कोई ऐसा ऑर्गन नहीं है, कोई ऐसा पार्ट नहीं है जिसको यूज़ किया जाए ड्यूरिंग सेक्सुअल प्रोसेस। तो गाइस, अगर आपके मन में ये सवाल उठता है तो इस चीज़ का आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो जैसे भी कर रहे हैं वो अपने आप कर लेंगे, लेकिन उनके लिए प्रॉपर प्रोसीजर्स रहते हैं, वो उनको फॉलो करते हैं, अपने आप को सेटिस्फाइड करने के लिए फॉलो करते हैं। लेकिन एक डेंजरस चीज़ वो यूज़ करते हैं जिसका नाम है वाइब्रेटर्स। वाइब्रेटर्स आजकल के टाइम पे बहुत कॉमनली यूज़ होने लग गए हैं। गाँव-गाँव की लेडीज़ हो गई, उनको भी वाइब्रेटर के बारे में पता चल गया है और वो भी ऑनलाइन ईजिली अवेलेबल है, वो अब मंगा के यूज़ करती हैं। लेकिन वाइब्रेटर्स ही यूज़ करना आज के टाइम पे बहुत डेंजरस है, क्योंकि उसमें एक वाइब्रेशन है जो कि आपकी बॉडी के ऐसे ऑर्गन में लग रहा है जहाँ बहुत सेंसिटिव ऑर्गन्स हैं, जहाँ बहुत सेंसिटिव पार्ट है, वहाँ पे ये यूज़ करना डेंजरस है। बस इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए और सब कुछ जो भी लेस्बियन करते हैं वो सब कुछ ठीक है, बस ये चीज़ जो है थोड़ा ऑब्जेक्टिव है और ये चीज़ थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। लेकिन हाँ, किसी को क्या यूज़ करना है क्या नहीं, ये वो टोटली उन पे डिपेंड करता है, क्योंकि साइंस ये सब कुछ बना रही है तो इन लोगों को इस्तेमाल भी करना होगा। प्लस जब लेस्बियंस करते हैं तो उनको ध्यान में रखना होता है, उनके नेल्स कट हों, उनके हैंड वॉश्ड हों, क्योंकि वॉश रहने से हाइजीन मेंटेन करने ही बहुत बड़ा फैक्टर रहता है। ये मेंटेन करना आपके हाथ में होता है। प्लस आपको वॉश करना चाहिए, मास्टरबेट करते हो अगर दोनों आपस में या एक दूसरे से अलग-अलग, तो भी मास्टरबेट के बाद वॉश करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि मास्टरबेट आप किस तरीके से कर रहे हो, फिंगरिंग करके कैसे करके, वो भी आप पे डिपेंड करता है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। और गाइज़ अगर आप भी इस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो प्लीज़ आप लोग इन चीज़ों को ध्यान में रखिए, क्योंकि आप लोग अलग-अलग बॉडी से हो, आपकी हाइजीन लेवल अलग होगा, उनका हाइजीन लेवल अलग होगा। वो बात करें अगर सेम सेक्स की, फीमेल फीमेल की या जेंडर अगर मेल मेल की, तो भी आप अपना हाइजीन का ध्यान रखो। बात अलग-अलग सेक्स की है, फीमेल मेल है, नॉर्मली कपल है, तो उनकी भी हाइजीन का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन वो एक तरीके से अपना मेन ऑर्गन यूज़ कर लेते हैं, लेकिन आप लोग कुछ ना कुछ यूज़ करोगे। वेजिटेबल्स भी लोग यूज़ करते हैं जो कि बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है। बहुत सारे केसेस ऐसे आ जाते हैं हॉस्पिटल में कि लोगों का वेजिटेबल अंदर स्टक रह जाता है, सर्जरी से उन्हें रिमूव करना पड़ता है। ये सब चीज़ें थोड़ा ध्यान में रख के आप जो नेचुरल मेथड्स है उनको अप्लाई करो, अननेचुरली कुछ भी मत करो। So hope you guys have like this video. अगर आप लेस्बियन हैं तो आपको भी ये चीज़ अच्छी लगी होगी कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए कितनी सेफ़ है कितनी नहीं, सब कुछ आपको पता चल रहा होगा। Hope you guys like this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ऐसे ही और टॉपिक के बारे में मैं बात करती रहूँगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।